हेलो दियर स्टुडेंट्स वेलकम बैक एक बार फिर आप लों के बीच एग्जिट एग्जाम मिशन दोजार चोविस के फार्मासोटिक्स के आज के जो एमसी क्यूज होने वाला है वो बेस्ड आन साइज सेपरेशन तो साइज सेपरेशन से रिलेटेड अब कुछ देखेंगे जो आपके एग्जिट एग्जामिनेशन के किसी भी फार्मासिज एग्जामिनेशन के पॉइंट आप इसे इंप्वाटेंट हो सकते हैं तो इसमें देखें पहला कोश्चन दिया गया कि साइज क्लासिफिकेशन इस आलसो नोन आज इन वन आप दा फालोइंग त जाए कूछ रहा है तो चार ऊक्षन दियेगा है साइज अनलेसस, साइज इस्टिबुशन, साइज रचशन, साइज सेपरेशन तो Size Classification को हम लोग कहेंगे Size Separation और Size Separation का मतलब होता है कि जो Powder है आपके पास उन Powder को According to Size हम लोग क्या करते हैं? Separate करते हैं, अलग करते हैं अलग Size के According आप Size के According का मतलब Cores Powder ले लेंगे Moderate Cores को अलग कर लेंगे फिर इसी तरह से Fine, Very Fine तो ये जो Powder हैं को Size के According साइज सेपरेशन और आसवा नोना है साइज क्लासिफेकेशन तो इसका option D होगा that is a size सेपरेशन next question है coarse powder pass through sieve number तो powder को IP के according classify किया गया है और वो मैं बताओ जो powder को IP के according classify किया गया वो देखें तो यहां पे जो classify किया गया grade यानि powder को coarse powder, moderate coarse powder, moderately fine powder, fine powder, very fine powder, micro fine powder and super fine powder यानि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 class में powder को classify किया गया according to IP अब coarse powder को यह है 10 miss number और 44 तो यहां पे पहला option मिला 10 by 44 यानि पहला coarse powder के लिए जो option correct होगा वो that is a 10 by 24, sorry 44 अब यह जो 10 by 44 का मतलब है कि 2 miss use करेंगे एक 10 number का miss use करेंगे और एक 44 number का miss use करेंगे तो 10 number के लिए कहा रहा है seep through which all particle must part यानि अगर आपने 10 gram powder लिया तो यह mess number 10 आपने लगाए रहेंगे तो यह सारा का सारा powder mess number 10 से पास होके कहाना चुए mess number 44 पे तो यह condition है कि जो भी coarse powder हो सारे mess number 10 से पास हो जाएंगे चिक all particle must pass seep through which which not more than 40% particle pass 44 अब इसे से जो particle pass होगा वो सिर्फ 40% पास होना चीए सिर्फ 40% तो 60% यहाँ पर रिटेन हो जाना चीए तो ऐसे powder काम लोग कहेंगे coarse powder इसी तरह से moderate coarse है 22 by 66 इसी तरह से moderate fine है 44 by 85 fine powder है that is 85 by 120 और very fine यानि 125 और इसी तरह से micro fine को यहाँ पर लिखा गया 45 और super fine को 10 micrometer ठीक तो अगर micro fine है तो 45 में सपर्चर और super fine होगा तो 10 तो यह इसका option आपका 2 का होगा a that is a 10 by 44 तीसरा question है कि mode of motion in size separation यानि जब हम size separation करते हैं तो इसमें motion का mode क्या होगा तो हम लोग agitation भी use करते हैं brushing भी use करते हैं तो इसका option होगा both that is a agitation and brushing next question देखा जाए screen number denotes the number of mess in linear length यह question को बहुत पुछा जाता है कि जो sieve का number होता है जो sieve number हम लोग denote करते हैं कि 5 number का sieve है 10 number का sieve है 20 number का यह कैसे denote किया जाता है तो यह कहा रहा है कि linear length यानि एक y है जो length होती है इस तरह से हमने लिया अब देखा यह aperture देखा है 1,2,3,4,5 यह 5 aperture है यानि 5 holes है यह 5 holes है तो इसकों कहेंगे sieve number 5 अब यह 5 के यह जो length wire किये यहां से लेके यहां तक यह जो length है यह length कितनी होनी चीए यह होना चीए 25.4 mm या 2.54 cm यानि यह जो length है 2.5 to 25.4 mm इसमें जितने number आप false होंगे while sieve number होगा अगर यही sieve number यह आप एक और बढ़ाद है ते हो जाएगा अच्छे लेकिन length आपकी यह होगी 25.4 mm या कभी-कभी आपको मिल जाएगा 2.54 cm तो option A correct होगा इसका next question है कि size separation can be used size separation किसके लिए use करते हैं तो size separation prepared granules or desire size यानि अगर आपको granules desire size में चाहिए तो आपको size separation करना पड़ेगा particle size and distribution करना है तो भी size separation उसकरना पड़ेगा efficacy अगर आपको लेना तब भी size separation उसकरना पड़ेगा इसका option आपका होगा D that is all of the above अब देखाए यह nominal aperture size indicate aperture size का मतलब हो गया जो अभी मैं sieve number बता रहा था कि यह जो sieve number यह जो aperture जिसको hole कहते हैं यह hole है क्या तो hole simple क्या है gap between two adjacent wire यानि यह तो wire है इन wire के बीच में जो gap है इसी को हम लोग कहते है nominal aperture तो gap between two adjacent wire ठीक अब next question देखा जाए साथवा size separation is also known है size separation को हम लोग क्या बोलेंगे तो size separation को sieving भी बोलते हैं, shifting भी बोलते हैं, classifying भी बोलते हैं यह option हो, इसका correct होगा D that is all of the above next question देखा है, fine powder pass through sieve number अभी इसके पहले मैंने बताया तो fine powder के लिए 85 by 120 sieve use करेंगे 85 by 120, ठीक तो वही 85 से सारे और 120 से सिर्फ 40% इसका option A correct होगा, that is 85 by 120, अब 9th question देखा, during the size separation those particle remains on the screen surface उनको क्या कहेंगे, यानि कभी sieving जब हम लोग करते हैं, जब sieve यह use करेंगे sieve हमने use किया, उपर powder हमने लिया, तो जब sieve किया तो कुछ powder नीचे आ गया, कुछ powder उपर इस तरह से आपके return होगे, इनको क्या कहेंगे, जो नीचे आते हैं, उनको बुलते हैं, under size, यानि यह message side छोटा था, इसको बुलेंगे under size, जो message screen के उपर इसको बूलते हैं, oversize के हैं, बड़े size के हैं, इसलिए screen के उपर होगे तो 9th का option correct होगा D, that is a over size method of size separation, क्या-क्या method यूज़ के जाते हैं, size separation में, तो method देखा जाएं, हम लोग saving भी यूज़ करते हैं, centrifugal force भी यूज़ करते हैं, wet saving भी यूज़ करते हैं, तो method of size separation का correct answer होगा, all of the, ever अब देखा जाएं, 11th question है, cyclone separator work on the, cyclone separator हम लोग size separation के लिए यूज़ करते हैं, और ये जो काम करता है, ये centrifugal force पे काम करता है, ठीक, particle को high speed से भेज़ते हैं, rotation होता है, और जब particle में rotation होगा किसी भी चीज़ में, तो इसमें force लगेगी centrifugal force और इसी centrifugal force के principle पे ये काम करता है, 12th is size separation not based on the following property, कि इस पे based नहीं होता, यानि कौन सी property size separation में use नहीं करते हैं, तो इसका option होगा d that is a particle texture, यानि size separation में density का भी use है, shape का भी use है, size का भी, लेकिन particle texture का use नहीं है, तो इसलिए 12th का जो answer होगा, वो answer होगा d that is a texture, तो ये आपका question था exit के लिए, pharmaceutics के size separation के लिए, और इसी तरह से और chapters को लेके मैं आपको question आऊंगा, आप सी क्यूज, related exit, जो आपके examination point of इसे बहुत important होने वाला है, तो फिर next video में फिर मिलेंगे, till then, goodbye, have a nice day.